India में ना एप्रिसिएशन बहुत ज़्यादा।
India की कम है, वो भूखे नंगे हैं India वाले।
India वाले भूखे नंगे हैं।
हाँ जी, उसकी करेंसी देखे ना कहाँ पे है।
जो है ये जो एक स्पेसिफिक थ्रेट ऑफ इस्लामिज्म है, India will lead the world, क्योंकि India being a secular liberal democracy, China में हो रशिया में हो तो डंडे मार के बंद कर देते हैं ना, लेकिन लिबरल डेमोक्रेसी इस्लामिज्म के थ्रेट को कैसे कंट्रोल कर सकती है, तो उसके छोटे छोटे स्टेप्स लेने पड़ेंगे।
पाकिस्तान की जो टोटल आप कर्जे देखें या पाकिस्तान का टोटल अगर हम अपना इंपोर्ट बिल देखें जिसमें हम चाय भी इंपोर्ट करते हैं।
इस्लाम में भी अगर हम देखते हैं तो कहीं पर ये नहीं लिखा गया कि आप माइनॉरिटीज़ के ऊपर सख्तियाँ करें और आप उनकी जो इबादत गाहें हैं उनके ऊपर सख्तियाँ करें।
और इस वक्त सिर्फ India ही नहीं, पूरी दुनिया में वेस्टर्न वर्ल्ड में जिन जिन मुल्कों में मुसलमान गए हैं अनफॉर्चुनेटली वहाँ वहाँ पे एक प्रॉब्लम है।
हम एक लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम की तरफ जा रहे हैं, वेरी लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम। और ये जो लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम है, ये कहा जा रहा है कि ये आप समझें कि this is for the macro economic stability in the country.
मेरे ख्याल में पाकिस्तान को भी इस चीज़ को सोचना चाहिए कि India के साथ देखें, हम के साथ लड़के हम कभी भी नहीं रह सकते। उनकी इकोनॉमी हमसे कुछ दस गुना शायद बड़ी है। उनके देखें IT के अंदर उनकी कितनी एक्सपोर्ट है।
उसमें मैंने यही कहा था कि कोई भी एक्स मुस्लिम आपको जिहादी नहीं मिलेगा। वो इसलिए कि जब आप ये बैकवर्ड आइडियोलॉजी को छोड़ देते हैं तो फिर आपको वेस्ट से नफरत करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। और उसी तरह जब आप इस्लाम को इस तरह की बातों को छोड़ देते हैं कि काफर हैं, गंदे हैं, बुतों की पूजा करते हैं, ये तो नपाक हैं, जब आप ये आइडियाज छोड़ देते हैं तो आप आपको फिर India से as an entity, as an identity आपको उससे कोई नफरत नहीं रहती।
सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सबको ही पता है कि पाकिस्तानियों में ना जज्बे की कोई कमी नहीं है और पाकिस्तानी हर समय जज्बे के जो है ना जज्बे को लेकर ही बातचीत करते हैं और इसी जज्बे के चक्कर में ना पाकिस्तानियों को दुनिया में क्या हो रहा है उसके बारे में पता ही नहीं है। जब इनसे सवाल किया जाता है तो कहते हैं कि पाकिस्तान तो दुनिया में नंबर वन है। तो ऐसे ही एक वीडियो आप सभी के लिए लेकर आया हूँ। वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अगर देखें ना इस्लामिक है और हर चीज़ वहाँ पर मौजूद है, लेकिन फिर दूसरी तरफ India की सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी है, इंडियंस की सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी है। यहाँ से जो बच्चे लड़कियाँ लड़के जाते हैं वो वहाँ पर जॉब्स के लिए जाते हैं सऊदीया, लेकिन जो इंडियंस आते हैं वो इन्वेस्टमेंट लेके आते हैं, बड़े बड़े सीईओज लेवल पे आते हैं, बड़े बड़े पोस्ट पे आते हैं। तो सर डिफरेंस तो आ गया ना। अगर हम सऊदी की बात करें सिर्फ, तो सऊदी ज़्यादा प्रोटोकॉल इस टाइम India को दे रहा है क्योंकि उसको पैसा आ रहा है वहाँ से।
वही वही मैंने अभी मैंने गुजारिश किया।
उसकी करेंसी ना India की कम है, वो भूखे नंगे हैं India वाले।
India वाले भूखे नंगे हैं,
हाँ जी, उसकी करेंसी देखे ना कहाँ पे है, तुम्हारी बूढ़ी है, वो नीचे है।
कहाँ पर है? हमसे बेहतर है या हमसे बुरी है?
नहीं नहीं नहीं,
सर हमसे बुरी नहीं है,
India ਦੀ ਥੱਲੇ ਵੇ ਕਰੰਸੀ।
हमसे बेहतर है, हमसे बेहतर।
हमसे बहुत बेहतर है, पांचवी बड़ी मईशत है वो दुनिया की।
अच्छा ने।
मैं मैंने वही अर्ज़ किया ना कि कोई भी हुक्मरान है ना, देखें जो बंदा हाकिम की सीट पे बैठ गया ना नशिस्त पर, अब उसको चाहिए कि वो देखे कि मेरी अपनी ज़ाती तालीमात, इस्लामी तशख़्ख़ुस क्या है और उस स्टेट की रिक्वायरमेंट क्या है।
अब ये कि हम लोग चूँकि मादियत की तरफ जा रहे हैं, देखें ना आप, बड़ा अजीब सा लगेगा मुझे कि मैं मैं बज़ाहिर जो है ना यूरोप को बुरा कह रहा हूँ, अमेरिका को बुरा कह रहा हूँ, लेकिन मैं यूट्यूब चैनल बना के उनसे अर्निंग भी कर रहा हूँ। ये कैसी बात है? मैं अपनी नात, मैं अपनी तिलावत, मैं अपना लिटरेचर मैं उसी यूट्यूब के ज़रिए प्रमोट कर रहा हूँ। तो ये ये दोगली पॉलिसी हम खुद अपनाए हुए हैं, हम यूट्यूब ब्लॉक नहीं कर रहे।
सर क्यों करें?
मेरी वही तो बात,
यूट्यूब ब्लॉक करेंगे तो यहाँ पर जो ऑनलाइन अर्निंग वाले बच्चे हैं वो तो भूखे मर।
यही बात यही बात है। जब तक यूट्यूब नहीं थी या नेट की सहूलियात नहीं थी तो उस वक्त मेरा ख्याल है हम ज़्यादा सुकून में थे।
India में ना अप्रिसिएशन बहुत ज़्यादा है।
पाकिस्तान में ज़्यादा वुमेन एम्पावर है या India की अगर बात की जाए वहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट ज़्यादा है?
मेरे ख्याल में आजकल तो उधर नज़र आ रही है, ठीक है, तो अगर यहाँ पे भी होनी चाहिए लेकिन इतनी ज़्यादा ख़ास नहीं है जितनी होनी चाहिए।
बाहर काम कर रहे हैं तो हमें भी ये सब चीज़ें फ़ेस करनी पड़ती हैं, इसलिए फिर मुझे तो यही लगता है कि ये एक चीज़ होनी चाहिए कि अगर मेल घर आके कोई काम नहीं कर रहे हैं तो हमें भी नहीं करना <laughs> चाहिए यार।
ख़वातीन जो है वो इसके जो मर्द नहीं कर सकती वो सब काम कर सकती हैं। लेकिन जो आ, हमारी वही इनकी वाली बात है कि हम लोग अगर बाहर निकलते कुछ करते हैं तो आप ड्राइविंग ही ले लें कि वो चला रहे होंगे तो वो आगे से हमें बहुत ज़्यादा डिग्रेड करते हैं कि वो ल, वो लड़की चला रही है लोग उसको तो चलानी नहीं आती है वो सेंटर में चला स्लो चला रहे हैं लेकिन सही चला रहे हैं हम सही वे में जा रहे हैं लेकिन वो हमें कट करेंगे और इसके ये कि ज़्यादातर मर्द और औरत को ना दोनों को इकट्ठा लेके चलना चाहिए।
पाकिस्तान के अंदर एक नई हुकूमत आई है, ठीक है जनाब, और वो हुकूमत है वो अब हम एक लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम की तरफ जा रहे हैं, वेरी लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम। और ये जो लार्ज आईएमएफ प्रोग्राम है, ये कहा जा रहा है कि ये आप समझें कि this is for the macro economic stability in the country and हमें एक परमानेंट एनवायरनमेंट में रहना है, परमानेंसी चाहिए और लॉन्ग ड्यूरेशन का प्रोग्राम चाहिए, हमें शॉर्ट टर्म गेन्स नहीं करने। This is what Pakistan new finance minister. हमारा तो हालात ऐसे हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन फिर भी हम हमारे जो मौजूदा फाइनेंस मिनिस्टर इस नई हुकूमत में आए हैं, we have to import him, उनको भी इम्पोर्ट करना पड़ा। वो भी एक तो हमारे पाकिस्तान के एक बैंक है, हबीब बैंक के आई थिंक प्रेसिडेंट थे, नेदरलैंड की उनके पास नेशनैलिटी है, वो नेशनैलिटी उन्होंने छोड़ी है and he had he got a Pakistani nationality, क्योंकि I think Netherland के हवाले से ये है कि वहाँ पे उनकी नेशनैलिटी लेने के लिए आपको पाकिस्तान की नेशनैलिटी आप छोड़नी पड़ती है। बहरहाल उन्होंने पाकिस्तान की नेशनैलिटी छोड़ी, नीदरलैंड के लिए। आज जब वो पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर बनने के लिए उसी दिन एप्लीकेशन दी, उसी दिन कैबिनेट ने अप्रूव की, उसी दिन वो बन गए। At least we have a face, maybe वो हमें एक नए रास्ता दे सकते हैं, वो हमें एक नई जो जो चीज़ है वो बता सकते हैं। सो क्वेश्चन ये आता है कि जो आईएमएफ की जो टीम है वो भी पाकिस्तान जो है वो पहुंच रही है और let's see जो टॉक्स है वो भी कंक्लूड होंगी। लेकिन मेरे पास जो सवाल है वो यही है कि हम ये जो पैसे, जो जो पानी, चाय, तेल, खाना, पानी, हर चीज़ जो हम करते हैं, ये तो सारा कर्जे का है। हमारी लीडरशिप कैसे ये कर लेती है?
हमारी लीडरशिप ये कैसे कर लेती है कि हमारी जो 20 अरब डॉलर का आपका जो डेफिसिट है वो कैसे पूरा होता है, जिसमें आपको यूएनडीपी कहता है कि 6% आपकी इकोनॉमी का जो है वो तो आप ऐसे कर रहे हैं। टोटल देखें ना, हमारे पास हमारा जो जो बजट होता है वो तकरीबन पंद्रह एक ट्रिलियन रुपीस का बजट है, नौ ट्रिलियन रुपीस या आठ नौ ट्रिलियन रुपीस। ये अब कहा जा रहा है कि अभी हुकूमत ने कोई नौ नाइन पॉइंट फोर ट्रिलियन का ये एस्टिमेट लगाया कि इतना हम इकट्ठा कर लेंगे।
तो India के ऊपर एक जिम्मेदारी वैसे एथिकल भी आती है कि इस पूरे खित्ते की माँ जो है वो India है, प्रोक्लेम भी करते हैं। और मैंने ये बात की थी अभी ऋषि सुनक के हवाले से, क्योंकि यूके में बड़ी सख्ती हो रही है मोमनों के खिलाफ, उसने कुछ एक दो सख्त स्टेटमेंट्स भी दी हैं जो कि बिल्कुल सही दी हैं। उसमें मैंने यही कहा था कि कोई भी एक्स मुस्लिम आपको जिहादी नहीं मिलेगा। वो इसलिए कि जब आप ये बैकवर्ड आइडियोलॉजी को छोड़ देते हैं तो फिर आपको वेस्ट से नफरत करने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। और उसी तरह जब आप इस्लाम को इस तरह की बातों को छोड़ देते हैं कि काफर हैं, गंदे हैं, बुतों की पूजा करते हैं, ये तो नपाक हैं, जब आप ये आइडियाज छोड़ देते हैं तो आप आपको फिर India से as an entity, as an identity आपको उससे कोई नफरत नहीं रहती। India में बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, आप उसको रियलिस्टिकली देखते हैं, आप उनको बस ऐसे करके उनको नफरत से नहीं देखते, आप आप उसके अंदर शामिल होते हैं। उसका एक ये एक मैं आपको सबूत देता हूँ कि जब चांद पे ये रोवर गया था तो पाकिस्तान के बहुत सारे जो लिबरल्स हैं, लिबरल्स ये दो नंबर किस्म के नहीं, जो लिबरल जो आपको उनकी बातों से लगता है कि शायद ये इनका इस्लाम की तरफ इतना ध्यान नहीं जाता, उन्होंने India की इस चीज को बड़ा सेलिब्रेट किया था और इस तरह सेलिब्रेट किया था कि ये हम ही हैं और हम भी आपको शायद आप ही लगे। तो इसलिए India के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आती।
तो I hope दोस्तों, जैसा कि आपने इस वीडियो के अंदर देखा है पाकिस्तानी पब्लिक का रिएक्शन, I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। और इस वीडियो के अंदर जैसा कि आपने एक दो प्रकार की वीडियो क्लिप देखी है, जहां पर एक वीडियो क्लिप में आपने जो पाकिस्तान के पत्रकार है डॉक्टर कमर चीमा, वो ये बताते हुए दिखाई दे रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात क्या हैं, कि पाकिस्तान की जो नई सरकार अभी बनी है उसका जो सबसे पहला काम है वो है आईएमएफ से बेल आउट पैकेज लेना, क्योंकि इसके बगैर तो पाकिस्तान सर्वाइव कर ही नहीं सकता है। क्योंकि अभी कुछ समय पहले रिपोर्ट आई थी कि लगभग एक महीने के आसपास ही पाकिस्तान के इंपोर्ट बिल का पैसा पाकिस्तान के ख़जाने में बचा हुआ है। अगर जल्दी से जल्दी अगर आईएमएफ की तरफ से इनको लोन नहीं मिलता है, अगली किस्त नहीं मिलती है, तो पाकिस्तान तो डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। तो सरकारें तो पाकिस्तान में बनती ही इसलिए हैं कि आईएमएफ से टाइम से टाइम जो है ना लोन लेते रहे, क्योंकि अभी आईएमएफ इनको जो लोन देगा ये मिलते ही अगले लोन की किस्त की बातचीत ये शुरू कर देते हैं। तो ये तो इनके हालात है। दूसरी तरफ अगर हम पाकिस्तानी पब्लिक की बात करें ना, तो पाकिस्तानी पब्लिक में क्या है कि जज्बा बहुत है। अक्सर पाकिस्तानी कहते रहते हैं ना कि पाकिस्तानियों में जज्बा बहुत है, और इसी जज्बे के चलते ना पाकिस्तानियों को ये समझ में नहीं आता है कि दुनिया में हो क्या रहा है। उनको ये पता नहीं है कि दुनिया में जो अलग-अलग कंट्री हैं वो इस समय कितना आगे निकल चुके हैं, इकोनॉमी की ग्रोथ क्या चल रही है। जब हम उनसे सवाल करते हैं पाकिस्तान के जो मीडिया है उनसे सवाल करती है तो उनका ऐसा ही मानना है कि पाकिस्तान तो नंबर वन है। दूसरे अगर भारत को लेकर उनसे सवाल किया जाए तो भारत को लेकर वो यही बात करते हैं कि भारत में तो जो है ना गरीबी बहुत है। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी आईएमएफ की, जिसमें जो है ना ये बताया गया था कि भारत ने जो एक्सट्रीम पावर्टी है उसको बिल्कुल रिड्यूस कर दिया, यानी कि एक्सट्रीम पावर्टी भारत में बची नहीं, दो तीन परसेंट रहती है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं बची है, इसीलिए उस रिपोर्ट में ऐसा बताया गया। तो ये पूरी वीडियो थी, आई होप कि आपको पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।